हिंदू विरोधी bollywood ने फिर रचा षड्यंत्र। फिर एक बार हिंदू विरोधी फ़िल्म के नाम के साथ हमारे धर्म को बदनाम करने के लिए स्क्रिप्ट तैयार की। लेकिन अब हमें इन्हें ये सफलता नहीं पाने देंगे। अब हमें हर हाल में इन्हें बताना होगा कि अब हम जरा सा भी हमारे धर्म के विरुद्ध इनके षड्यंत्र को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। इस वीडियो को पूरा देखिए, समझिए और अधिक से अधिक शेयर कर हर हिंदू तक इस वीडियो को पहुंचाइए और सभी हिंदू भाई आगे आएँ, उठें और अपने धर्म की रक्षा के लिए अब इन हर धर्मद्रोहियों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार रहें। एक बार फिर bollywood अपनी गंदी मानसिकता के तहत हिंदू विरोधी चरित्र को आगे बढ़ा रहा है, हिंदू विरोधी स्क्रिप्ट लिख रहा है और इस बार इन्होंने टारगेट किया है सत्यनारायण की कथा को। जी हाँ, वही सत्यनारायण कथा जो हर एक महत्वपूर्ण अवसर पर हर हिंदू के घरों में की जाती है और कोई भी हिंदू हो वो अपने घर पर सत्यनारायण कथा कभी ना कभी अवश्य करवाता है। इसलिए इस बार इन्होंने उस सत्यनारायण की कथा के नाम से एक मूवी बनाने का निर्णय किया है, जिसमें कुछ भी हो, कोई भी स्टोरी रहने दीजिए, उससे हमें मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप सोचिए भविष्य में ये फिल्म जब बनेगी, ये तैयार होकर जब रिलीज़ होगी और ये हिट होगी, तो आप जब इंटरनेट पर सत्यनारायण की कथा के नाम से सर्च करेंगे तो आपको सत्यनारायण भगवान की कथा नहीं मिलेगी, बल्कि ये वाहियात फिल्म मिलेगी। अब इस फिल्म में क्या होगा क्या नहीं, इससे हमें मतलब नहीं है। लेकिन हम हिंदू अब इस बात को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे कि ये हमारे किसी भी धार्मिक भावनाओं को जरा सा भी ठेस पहुंचाए। बहुत कर लिया इन्होंने, शुरू से लेके अब तक इन्होंने इतना कर लिया कि हम हमारी सारी हदें पार हो गई, हमारी सह, सहनशीलता की सारी हदें पार हो गई हैं। अब हम इन्हें बर्दाश्त नहीं कर सकते और अब हर हिंदू को हर हिंदू को अपने धर्म को इन bollywood के दरिंदों से बचाने के लिए आगे आना होगा। सोशल मीडिया पर ही नहीं, ज़मीन पर भी हमें उतरना होगा। सोशल मीडिया पर इनका भरसक विरोध किया जाए और यदि यदि ये ना माने, यदि ये फिल्म का नाम ना बदले, तो हमें ज़मीन पर भी इनके विरुद्ध जितना हो सके उतना प्रदर्शन करना होगा। पुलिस, प्रशासन, सरकार सभी को ज्ञापन देना होगा। हम इस मूवी को सत्यनारायण की कथा इस नाम से किसी भी हाल में रिलीज नहीं होने देंगे, ये हमें प्रण लेना होगा। फिल्म बनाने वाला वही साजिद नाडियाडवाला है जिसने दिव्या भारती से उसका धर्म बदलकर उसे इस्लाम कबूल करवाया, उसके बाद उससे शादी की और एक साल के अंदर अंदर ही दिव्या भारती संदिग्ध हालत में इस दुनिया को छोड़कर चली गई और उसके तुरंत बाद इस साड़ी साजिद नाडियाडवाला ने एक अन्य महिला से विवाह कर लिया। यानी ये कोई प्यार नहीं था, ये हम समझ सकते हैं कि ये क्या होगा। लव जिहाद, जी हाँ, ये लव जिहाद ही था। और अब ये ये लोग bollywood के माध्यम से हिंदू धर्म को बदनाम करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हम हिंदुओं को अब इन्हें आगे नहीं बढ़ने देना है। हम हिंदुओं को हर हाल में अपने धर्म की रक्षा करनी ही होगी। bollywood ने लगातार हमारे धर्म को कुप्रचारित किया, लगातार शुरू से लेके आज तक हमारे धर्म के विरुद्ध इन्होंने अनेकों कहानियां रची और हम हिंदुओं को इन्होंने बदनाम किया, हमारे धर्म को बदनाम किया। लेकिन ये हमारी कमजोरी रही कि हमने कभी भी इनके विरुद्ध आवाज़ नहीं उठाई। लेकिन अब अब हम सहन नहीं करेंगे। अब हमें इनके विरुद्ध एकजुट होकर सोशल मीडिया से ज़मीन तक इनके विरुद्ध आवाज़ उठानी होगी। और यही मूवी नहीं, इसके बाद भी आने वाली किसी भी फिल्म में या किसी भी धारावाहिक में यदि ये किंचित मात्र भी हमारे धर्म का अपमान करते हैं तो हमें पुरजोर ताकत लगाकर इनका विरोध करना होगा और इन्हें समझाना होगा कि अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। आशा है सरकार और प्रशासन ये नहीं चाहता कि हिंदू भी उन अन्य लोगों की तरह विरोध करें जो लोग आगजनी कर देते हैं, जो लोग तोड़फोड़ करते हैं। हम नहीं चाहते, क्योंकि ये हमारा देश है, हम नहीं चाहते कि हम आगजनी, तोड़फोड़ आदि कुछ करें। लेकिन यदि हमारी धार्मिक भावनाओं को इसी तरह ठेस पहुंचाया जाए तो हमें डर है कि कहीं हिंदू अपना आपा ना खो दें और सहिष्णुता की सीमाएं खत्म हो जाएं और फिर हिंदू भी वो करने लग जाएं जो अन्य मजहबी लोग करते हैं। हम नहीं चाहते ये चीज़ हो और सरकार भी ये चीज़ बिल्कुल नहीं चाहती। इसलिए सरकार को बहुसंख्यक हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं का ध्यान रखना होगा, रखना ही होगा। हम सरकार से निवेदन करते हैं, हम प्रशासन से निवेदन करते हैं कि हर हिंदू विरोधी, चाहे वो चुटकुले बनाता हो, चाहे वो रैपर हो, चाहे वो फिल्म बनाने वाले हो, चाहे वो कोई भी हो, उन्हें ये अधिकार नहीं है कि वो हम हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को किंचित मात्र भी ठेस पहुंचाएं, अपमानित करें। इसलिए हम निवेदन करते हैं कि ऐसे लोगों के विरुद्ध कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए ताकि आगे चलकर ये लोग हमारे धार्मिक भावनाओं को आहत ना कर सके। सभी हिंदुओं से एक बार फिर निवेदन है कि उठो और ऐसा विरोध करो कि इन लोगों को जल्द से जल्द अपना इस मूवी का भी नाम बदलना पड़े और आगे भी भविष्य में ये कभी हिंदू विरोधी स्क्रिप्ट ना रचें, हिंदू विरोधी फिल्में या धारावाहिक ना बनाएं। हमें ये करना ही होगा। जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की।